आज हम बनाएंगे काले चने की ये बेहतरीन सब्जी, बिल्कुल क्रीमी तरी वाली, किसी भी रेस्टोरेंट में मिलने वाली चना मसाला को भी कर दे ये फेल। और इसे बनाने के लिए हम लेंगे यहाँ पर 250 ग्राम काले चने। इसे खूब अच्छे ज़्यादा क्वांटिटी में पानी के अंदर हम कम से कम 8 से 10 घंटे अच्छे से भिगो के रखेंगे। चना फूल करके बड़ा हो जाना चाहिए। बेकिंग सोडा का यूज़ बिल्कुल नहीं करेंगे हम इसमें। और कुकर में डाल के हम इसमें पानी इतना डालेंगे कि चने अच्छे से डूब जाएं। और 3/4 चम्मच हम डालेंगे इसमें नमक और 5-6 सीटी दिलवाएंगे अच्छे से और थोड़ी देर कम पे भी रखेंगे इसको हम। एक छोटे बॉल के अंदर हम डालेंगे 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और एक बड़ा चम्मच हम डालेंगे धनिया पाउडर। 2-3 चम्मच पानी के अंदर इन मसालों को हम थोड़ा सा सोक करने के लिए रख देंगे। ऐसा करने से मसाले बहुत अच्छे से फूल जाते हैं। तो इस मजेदार रेसिपी को आगे बढ़ाने से पहले हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लाइक और शेयर कर लीजिए और अगर चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अब हम रखेंगे यहाँ पर एक कढ़ाई और कढ़ाई में डालेंगे 2 बड़े चम्मच ऑयल। ऑयल अच्छे से गर्म होने पर हम इसमें डालेंगे कुछ खड़े गरम मसाले, 1 चम्मच जीरा, 2 लौंग, एक छोटी इलायची, थोड़ी सी बड़ी इलायची के दाने और एक तेजपान। इन मसालों को थोड़ा अच्छे से भून के फिर इसमें थोड़ी सी हींग डालेंगे हम और फिर इसमें डालेंगे हम 2 मीडियम साइज के कटे हुए बारीक कटे हुए प्याज। प्याज को एकदम बारीक काटना है। आप चाहें तो प्याज, लहसुन, अदरक का पेस्ट भी बना सकते हैं। अब प्याज को हम यहाँ पर गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेंगे। प्याज को थोड़ा सा पकाने के बाद इसमें डालेंगे हम अदरक और लहसुन ग्रेट की हुई और हरी मिर्ची बारीक कटी हुई। आप अदरक लहसुन का पेस्ट भी ले सकते हैं। इनको भी हम मीडियम आंच पर अच्छे से भून के देखिए इस तरह से गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। और अब इसमें हम डालेंगे हमारे भीगे हुए मसाले। मसालों को भिगा कर रखने पर मसाले फूल भी जाते हैं अच्छे से और इस तरह से भूनने पर मसाले बिल्कुल भी जलते नहीं हैं। इस सब्जी की ये क्रीमी क्रीमी तरीके से बनेगी, ये भी हम आपको इसकी ट्रिक बताएंगे, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आप एक भी चीज़ मिस ना करें और आपकी सब्जी बिल्कुल परफेक्ट बने। हमारी चैनल shahi swad पर हमने काफ़ी सब्जीज की रेसिपीज डाली हुई हैं, हम उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे और आप देखिए और उन्हें बना के एंजॉय कीजिए। चने बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। हम 2 से 3 चम्मच चने एक प्लेट में निकाल करके थोड़े ठंडे कर लेंगे। अब हमने यहाँ पे 2 मीडियम साइज के टमाटर लिए हैं, उसे डालेंगे हम मिक्सर में। और हमने थोड़ा सा पुदीना बारीक कटा हुआ लिया है, उसे भी हम मिक्सर में डालेंगे। और ये 2-3 चम्मच जो चने हैं हम इनको मिक्सर में इसके साथ पीसेंगे। और ये पीसा हुआ पेस्ट अब हम इस प्याज के अंदर डाल देंगे। आप इस तरह से एक बार ये सब्जी बना के देखिए, आपको कोई भी चीज़ काजू या बेसन कभी भी इस क्रीमी तरी बनाने के लिए डालना नहीं पड़ेगा और इसका स्वाद भी बहुत अच्छा आएगा। अब यहाँ पे हम मसाले के हिसाब से थोड़ा सा नमक डाल देंगे यहाँ पर और इसे धीमी आंच पर ही ढक करके पकाते हुए हम बहुत अच्छे से भूनेंगे जब तक कि मसाले में से अच्छे से ऑयल ना निकलने लगे।
पाँच दस मिनट अच्छे से मसाला भूनने के बाद इसमें हम ये बॉइल्ड काले चने डाल देंगे। और अब काले चनों को भी बहुत अच्छे से इस मसाले में मिक्स करके और कवर करते हुए कम से कम 10 मिनट बहुत अच्छे से हम भूनेंगे। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच Garam masala पाउडर, एक बड़ा चम्मच Kasuri methi जिसको हाथ में हमने क्रश कर लिया है, और एक बड़ा चम्मच ही हम यहाँ पर डालेंगे बटर। यहाँ पर आप देसी घी भी डाल सकते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि बॉइल्ड चनों को बिना भूने ही सब्जी की तरी में डाला जाता है, लेकिन आप इस तरह से काले चनों को भून करके फिर सब्जी बनाइए, देखिए सब्जी का स्वाद बहुत ही ज्यादा बेहतरीन रहेगा। अगर आपको हमारी रेसिपीज पसंद आ रही हैं तो प्लीज आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए, ताकि हमें पता चल सके कि आपको किस तरह की रेसिपीज पसंद हैं, ताकि हम अगले वीडियो उसी पर ही आधारित बनाएं। काफी अच्छे से भूनने के बाद इसमें हम डालेंगे बॉईल करते वक्त जो चने में से पानी बचा था वो, और उसके अलावा जितना जरूरत पड़े उतना पानी आप इसमें डालिए, जैसी ग्रेवी आपको चाहिए। अब हम एक ट्रिक और बताते हैं कि इस सब्जी को आप कुकर में कम से कम पाँच छह सीटी लगवाइए और वापस से आप इसे कढ़ाई में डाल दीजिए। अब डालेंगे हम यहाँ पर थोड़ा सा इमली का पल्प, दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ इमली का पल्प डाला है। अगर आप खटाई पसंद करते हैं तो इमली, अमचूर या केरी में से कुछ भी डाल सकते हैं, इससे सब्जी का स्वाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। अब इसमें हम डालेंगे हरा धनिया और इस सब्जी में अब लगाएंगे एक प्यारा सा छोंक। हमने यहाँ पे दो बड़े चम्मच ले लिया है देसी घी, उसमें डालेंगे हींग, जीरा और दो खड़ी हरी मिर्च। हरी मिर्च की जगह आप लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। और इसमें अब कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल के हम इसका छोंक लगाएंगे सब्जी में। इससे ये सब्जी बिल्कुल किसी भी रेस्टोरेंट को मात करने वाली बहुत ही बढ़िया सब्जी बनेगी। आपने देखा होगा हमने कोई चना मसाला का भी यहाँ यूज नहीं किया है, लेकिन सब्जी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनी है। आप इसे गरम-गरम चावल के साथ, भटूरे के साथ, रोटी के साथ, किसी के साथ भी परोसिए, आपको बहुत ज़्यादा तारीफ मिलेगी। चलिए हम जल्दी ही मिलते हैं एक नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।